तो अपना अर्गनिक का पार्ट में कुछ चीज़ डिसकस की थी सिंपल सिंपल बेसिक बेसिक सी आप इटा साथ साथ बढ़ते रहें साथ साथ बढ़ोगे तो सब कुछ याद होता जाएगा अपने सास में टेट्रावलेंसी ऑफ कार्बन डिसकस कर ली थी बटा है ना टेट्रावलेंसी में आपको पूरी बता दी थी चली आज अपन कुछ ओर टम्स देखते हैं सेट्रेटेड एंड अनसेट्रेटेड गंपाउंड आइधिंक पूर्स आप देख विटा इसमें आप कुछ बच्चे सेट्रेटेड कंपाउंड का मतलब क्या है और कोई नहीं अगर मैं बोलूं one saturated compound okay na so at least one carbon carbon pi bond should be present okay na at least one carbon carbon pi bond should be present up with a question they say after you question whether you you want a compound saturated yeah unsaturated you want a compound saturated yeah saturated you know unsaturated mat bolo hello me I said carbon carbon I care am unsaturated sara game carbon carbon per है ठीक है सादवानी ती डेफिनेशन में मैंने क्या लिखा उपर कार्बन-कार्बन लिखा है मैंने क्यों और एटम लिखा है तो बटा देखो यहां कार्बन-कार्बन के बीच में तो क्या है सिग्मा बोर्ण ही है इसको आप ऐसा समझो देखो लियान दीजिए मेरे पास एक मिथेन है क्या मैं इस मिथेन को मैं ऐसा लिख सकता हूं मिथेन को बच्चो मैं ऐसा लिख सकता हूं कि अब देखो मैंने क्या किया इसके एच को हटाया और इसकी जगह मैंने सी एच गुरुप जोड़ दिया जोड़ दिया अब बताओ यह मैंने जो compound बनाया, वो मैंने किस से बनाया, यह compound मैंने किस से बनाया, मिठेन से बनाया न, मिठेन कैसा compound है, saturated और unsaturated, बताओ बच्चो, मिठेन saturated है, अब बात समझ मागी, आप से जैसे को यह बूछ ले, देखो बच्चो, TH3, TH2, TH, बताओ, यह compound क्या है, यह compound क्या है, saturated और unsaturated, यह saturated है, यह saturated है, यह saturated है बच्चो, देखो इसको ऐसे समझाओ, बच्चो, यह वाला molecule, इथेन है, है बच्चो, यहां से मैं एक H को अटाता हूँ, ठीक है, और उसके साथ मैं यह group जोड़ देता हूँ, जोड़ दूँ बच्चो, अब बताओ, अब आप इसको किस category में रखोगे, saturated या unsaturated, आपने बनाया इथेन से यह ना है, बटा, अरे, confusion किरेट जो हो रहा था, वो किलिए रुआ कि नहीं वा, बोलो बच्चो, समझ में आ गया, असुतोस गोतम, चलो, आप बताओ, अगर मैं आप से यह पुछूँ, बताओ, यह compound कैसा है, यह compound कैसा है, यह compound कैसा है, very good, आसी सिखावत, यह बच्चो, unsaturated है, है न, unsaturated है, देखो, यह carbon-carbon को पकड़ आप, सारा गेम, saturated, unsaturated बच्चो, carbon-carbon bonding पर है, यह ध्यान अखना आप, सारा जो game है, वो carbon-carbon bonding पर है, ठीक है न, तो इसको आप ऐसे समाझ सकते हो, देखो बटा, यह ethene है, इसमें सी H अटा हूँ, और अगर मालो, मैं यहाँ पर यह CN जोड़ दूँ, जोड़ दूँ, समझ माय गया है बच्चो, आप मुझे बताओ, मैंने यह compound किस से बनाया था, यह मैंने compound बच्चो, एथीन से बनाया है, और एथीन कैसा compound है, unsaturated है बच्चो, तो दिमाग में बैड़े की बात, है बहुत छोटी सी बात, लेकिन बच्चे इसमें गलती करते हैं, समझ माय गया आप लोगों को, बोलो बच्चो, समझ माय गया क्या, तब को, चलो, यह बताओ, यह compound कैसा है, यह compound कैसा है, वस आपका focus बटा, कार्बन कार्बन को उना चाहिए, ठीक है ना, यह compound, unsaturated, तो बात समझ माय गयी, हमारा focus किस bond पे होना चाहिए, बोलो बच्चो, हमारा focus किस bond पे होना चाहिए, carbon-carbon, किसी और bond को नहीं देखना आपको, कीक है न, यह दिमाग में बैठ गया बच्चो, यह दिया नखना, आप किसी और bond के basis पे कैदोगे, वो गलत हो जाएगा बच्चो, कीक है, बैठ गया दिमाग में, आगे चले, आगे चले, आगे चले बच्चो, तो, खिक है, अब देखो बचाशन हो, next, यह दिमने ले लिया, फिर अगला में टाब लेता हूँ, देखो, homocyclic, homocyclic compound, homocyclic, देखो, homo का मतलब, stimuler, हैना, cyclic मतलब, आप वो पता होगा, cyclic का मतलब, close structure होती है, हैना, तो क्या बो लेगी, cyclic compound, हैना, having, only, one type of, atoms, in, ring, ठीक है, हैना, बच्चो, और, अब बताओ, अगर मैं बोलू, heterocyclic, ठीक है, heterocyclic का मतलब क्या होगा, बच्चो, more than, one type of, atom, in, ring, again, बच्चो, ring मैं बात कर रही है, ठीक है ना, अब देखो, बटाओ, सुनो, suppose, अगर मैं आप से ये बोलू, देखो बटाओ, बताओ, बच्चो, ये compound, homocyclic है, या heterocyclic है, ये homocyclic है, हैना, क्योंकि जो OH है ना, वो रिंग से बार है, ये ध्यान रखना, ये क्या बच्चो, ये है homocyclic, ठीक है, अब बताओ, अगर मैं आप से ये पूछ हूँ, बताओ, homo या hetero, homo है, oxygen ring से बार है बच्चो, oxygen ring से बार है, तो ये homocyclic है, अच्छा, अब बताओ, अब बताओ, ये वाला compound कैसा है, ये homocyclic है, इंसा पवार, रिंग में एक ही टाइप के अटम है, nitrogen, चेक करो, इंसा पवार सबज महाई बाद, मैंने क्या बोला, only one type of item, मैंने कई ये नहीं बोला, only carbon, आपन, ऊपर definition बढ़ो, ऊपर definition बढ़ो, बैटा, तो ये क्या है, ये homocyclic है बताओ, इसको बोलो क्या बोलेंगे, ये heterocyclic है बताओ, है ना, ये क्या है, heterocyclic, अच्छा, ये compound बड़ा important है बच्चो, ये पाई रोल, है ना, अच्छा, ये बताओ, ये बताओ, hetero है, heterocyclic है ना, और ये PDD, है बत्चो, ये बास राही, बोलो, ठीक है, अब बताओ, अगर मैं आप से ये बुच्छू, ये compound बड़ा बच्चो, होमो या hetero, hetero है ना, रिंग में कौन-कौन से अटम है, रिंग में देखो बच्चो, कारबन के साथ, नाइट्रोजन भी है, है ना, तो ये है heterocyclic, है ना, अब देखो बच्चो, इसको नाम देखते हैं, मेला मेन, है ना, इसको बोलते है, मिला मीन, ये मेला मीन क्या होती है, जानते हो क्या आप, मेला मीन जो होता, बच्चो, ये आपकी अनब्रेकेबल, जो क्रोक्री होती है, क्रोक्री जानते है, घरों में अपन यूज देते हैं, बच्चो, क्रोक्री अपन घरों में यूज इसको गरनाने में काम आता है कि ऐसी क्रोकरी होते हैं अगर वो गिर भी जाए वो तूटती नहीं है तो उसको क्या बोलते हैं अन-ब्रेकेबल क्रोकरी क्रोकरी जैसे घर में अपने चाय का कप होता है लेट होती है समझ आगया अब देखो बटा इस पर एक जी एडवांस में क्वेशन आया था कि बताओ मेला मेन की स्ट्चर में टोटल लोन पेर बताओ मेला मेन की स्ट्चर में टोटल लोन पेर बताओ बच्चो दिख रहे हैं आपको यह जी एडवांस में आया वा क्वेशन है बच्चो है ना टोटल नमबर ओफ लोन पेर 6 यह बच्चो कुश्यन टेएडवांस में आच चुका है तो होमो हेट्रो किलियर है होमो हेट्रो किलियर है अब देखो बच्चो सुनो अपन क्या बोलेगे वेन वेन दिंग कंटेंज अनली carbon atoms then it is known as carbocyclic compound समझागे यह कहता है वेन रिंग कंटेंज only carbon atoms then it is known as carbocyclic compound अच्चा अगर रिंग में बच्चो नाइट्रोजन होगा तो उसको नाइट्रोज़़गी बोल देगे तो अब मुझे एक चीज़ बता बच्चो अगर जैसे मैं आप से की पुछ हूँ इस स्ट्रक्चर में कितने हेट्रो एट्म है इस स्ट्रक्चर में कितने हेट्रो एट्म है दो है बच्चो देखो हेटरो अटम किसको बोलते हैं नम्बर ओफ हेटरो अटम्स कितने हो गई? हेटरो अटम्स है मतलब हेटरो अटम्स means अटम्स अधर देन साल बन है ना? अधर देन कार्बन इन और गेनिक कमपाउंद्स तो बोलो बच्चो होमो एंड हेटरो किलियर है? ठीक है? फिर देखो बच्चो सुनो फिर है बच्चो एलिफेटिक कमपाउंद्स बताओ बच्चो क्या होते हैं? एलिफेटिक किसको बोलते हैं? एलिफेटिक किसको बोलते हैं? कौर बताएगा एलिफेटिक की डेफिनिशन? बोलो बच्चो एलिफेटिक की डेफिनिशन बताओ एलिफेटिक का मतलब ओपन जेन कमपाउंद्स एलिफेटिक का मतलब ओपन जेन एलिफेटिक का दूसर नाम ही क्या है? ओपन जेन कमपाउंद्स ठीक है बच्चो? आप बताओ एलिफेटिक कमपाउंद्स बताओ बच्चो एलिफेटिक कमपाउंद्स इनको बोलते हैं? बच्चो यह जो नाम है ना यह दो टर्म से मिलके बनावा है दो टर्म कौन कौन सी? aliphatic plus cyclic aliphatic alilia or cyclic cyclic compounds having properties similar to aliphatic compounds cyclic compounds having properties similar to aliphatic compounds तो अगर अपन example की बात करें जैसे दिखो बटा मैंने ये लिया ये cyclohexane है है बच्चो तो इसकी properties होती open chain compound की तरह ही है कुछ अलग नहीं आती बच्चो properties वैसे होती है है ना ये बास जो आगी जैसे पिगे लिया cyclohexane तो समझे आगे है बच्चो किनको बोल रहे हैं बोलो properties होगी बटा type of reaction होगी है ना आपके boiling point, melting point वो उनके similar आते हैं अब cyclohexane है तो उसकी जो reactions है वो normal alkene की तरह ही होती है cyclohexane है उसकी reactions आपकी alkene की तरह होती है आगी बास बच्चो तो बच्चो ठीक है अब देखो बटा अब सुनी, अब मैं बात करता हूँ type of carbon atoms तो देखो बटा carbon atoms सबसे पहले देखो number one on the basis of degree of carbon है न बच्चो degree of carbon कैसे जैसे अपन क्या कह सकते है primary carbon या जिसको अपन बोलता है बच्चो one degree है ना secondary carbon 2 degree है ना trussary carbon 3 degree है ना और quaternary carbon जिसको अपन बोलते है 4 degree अब इसका मिनी का हो गया है ना primary का मतलब देखो बटा सुनो मैं सिधा example ही लेता हूँ आपको example से ये बात बहुत अच्चे समझ मैं जाएगी देखो बट्च्चो सुनो primary carbon का simple summing होता है कि ऐसा carbon जो आगे A की carbon से टेच हो समझनारी बात primary carbon का मतलब ऐसा carbon जो आगे A की carbon से टेच हो ठीक है तो देखो बटा इसको primary बोलेगी ये भी primary है ये भी primary है ये भी primary है ये भी primary है ठीक है secondary carbon का मतलब ऐसा carbon जो आगे दो carbon से connect हो देखो ये secondary carbon ये इधर और इधर दो से connect है tertiary carbon का मतलब बोलो बच्चो जो तीन से टेच हो आगे बच्चो असान सी बात है बोलो बच्चो आगे सब को समझ में चीक है ना तो अब देखो बटा सुनो अगर मैं आप से इसमें पुछ हूँ कि देखो इस compound में है ना इस compound में 1 degree carbon कितने count करो बताओ 5 है बच्चो टीक है 2 degree carbon कितना है 1 है 3 degree carbon बोलो बच्चो 1 है 4 degree carbon भी 1 है अब देखो बच्चो शनो है ना अब देखो इसी तरह से बटा अपन ये बोलेंगे degree of hydrogen depends upon degree of carbon मतलब क्या हाँ कि hydrogen जिस degree वाले carbon से जुड़ा वहना वो ही उस hydrogen की degree हो जाएगी इसका मतलब क्या हाँ कि 1 degree hydrogen अपन उसको बोलेंगे जो 1 degree carbon से टेज़ो ठीक हाँ बच्चो 1 degree hydrogen का मतलब समझ माया कि जो 1 degree carbon से connect है है अब बताओ 1 degree hydrogen कितने हैं काउंट करके बताओ बच्चो 1 degree hydrogen कितने हैं 15 है क्या देखो बच्चो यह देखो यह 3 3 3 3 3 2 degree hydrogen 2 degree बताओ 2 degree किती है 2 है बच्चो 3 degree hydrogen 1 है बोलो बच्चो अच्छा बताओ क्या 4 degree hydrogen possible है क्या क्या 4 degree hydrogen possible है क्या यह possible ही नहीं है बच्चो not possible ओई नहीं सकती reason अगर आपने 4 degree carbon पर एक hydrogen को जोड़ा तो carbon की balance ही किती होजेगी 5 होजेगी ना बच्चो बोलो बटा मुझ मैंगी बात अरे समझ मैं आगया तो क्या मैं सकता हूँ देखो 4 degree carbon यह तो possible है है ना बट 4 degree hydrogen है ना it is not possible समझ मैं आगया बात बच्चो ठीक है अब देखो बटाई एक बाहा बताव में देखो जैसे मैं अगर आपसे simple सा question पोच्चता हूँ देखो diamond है हमारा बच्चो diamond में बताव आपकी carbon की degree बताव diamond में carbon की degree बताव बच्चो 4 degree होती है ना degree of carbon क्या होती है हो 4 degree इस रचेasa डेखो वो ऐसे चार क्राdalम से टेच होथै होता है बच्चो अब बताव अगर मैं आपको इस compound में पुछ हूँ, बताओ इस compound के अंदर मुझे carbon की degree बताओ, फटा-फट इस compound में carbon की degree क्या-क्या है? C degree carbon इसमें कितने हैं, बताओ बच्चो C degree carbon इसमें कितने हैं, C degree carbon इसमें बच्चो दो ही है देखो, ये वाला carbon है ना, अब देखो बटा, या नगना, या ये chlorine है अब chlorine में किसी को carbon तो नहीं दिखता, अरे chlorine में कोई carbon तो नहीं दिखता तुछ में रब दिखता है, है ना, तो बटाओ देखो, इसका मतलब ये carbon इदर से और इदर से ये दो से connect है ना, तो बच्चो ये 2 degree बाँ, ये भी 2 degree, ये भी 2 degree लिखो बीच वाला बच्चो 3 degree बाँ, क्यों हो आप, इसको ज्यान दीखे, एक, दो, और तीन, इदर ये 3 degree, 2 degree, 2 degree, ये भी 2 degree, ये भी 2 degree, ये भाँ भाँ मतलब आगे, बोलो बच्चो, बोलो, तो 3 degree वाले 2 ही है बच्चो अब देख बटा सुनो एक compound होता है देखी जान दीजी मैं अगर compound की बात करूँ तो मैंने एक compound लिया यह वाला इस compound को बोलते हैं बच्चो massively इस compound का नाम है mesitlean अब बताओ इस mesitlean में carbon की degree बताने है बच्चो तो mesitlean में carbon की degree क्या क्या है बताओ बच्चो mesitlean में 1 degree 2 degree and 3 degree देखो यह बार वाला 1 degree 1 degree 1 degree यह 3 degree 2 degree 2 degree 3 degree 3 degree and 2 degree है बच्चो है क्या यह सब को समझ वाया अब देखो बटाओ यह यह mesitlean बनता कैसे है यह बड़ा important है देखो बच्चो अगर अपन क्या खरी 3 moles मैंने प्रोपाइन के लिए बच्चो ठीक है और इसको रेड़ वोड अफ़ी ट्यूब से पास किया है ना तो आपको मैं सिप्लीन मिलेगी बच्चो है ना कैसे देखो समझो बच्चो यह क्या है 3 moles of अब देखो मैं कैसे बना रहा हूं ध्यान से सुनना बच्चो देखो जैसे बटा मैंने इसको ऐसे ले लिया ठीक है फिर देखो मैंने यहाँ पर लिया यह इस तरह से लिया ठीक है फिर देखो बटा अब बता बच्चो कितने मोल लिये मैंने बताओ कितने मोल लिये हैं 3 moles अब जब बच्चो अपन क्या करते हीट करते तो बटा एक बहां बताओ जब एक 5 बोल्ड ब्रेक होता है तो कितने सिक्मा बोल्ड बनते हैं है यह इस को यह से दिनल इस पाई बॉन पो मैं इधर लिया है इस यह पाई बोल्ड को मैं दद लिया और इस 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 नैंने लिया लिया है जाला बच्चो यह तो डेगा यह इंध हो जाएका तो अब देखो इस ट्रुक्चर में कुछ ऐसा आगया तो कि अब लो बच्चो यह समझ माया अरे यह समझ माया क्या हमने क्या क्या देखो बच्चो जो ट्रीपल बॉंड है उस ट्रीपल बॉंड को हमने किसमें करने बटी किया कि डवल मौन में तो जैसे मैंने एक मौन नुका तोड़ा एक मेरे पास ही इस तरह से बुठ टक है इस फाइब लुट पर तोड़ें तो यह एक लेक्ट्रन इसके उपर होगा अग्मी होगा ऐसा आ जाएगा बच्चो आजाएगा आजाएगा तो बस जब आपने इसके बॉन को तोड़ा तो हर कारबन पर क्या हो जाएगा एक एक अन्पेड इलेक्ट्रोन डवलंगी क्या भोलो बच्चो जब आप एक पाई बोंड तोड रहे हो, तो हर कारबन पर एक एक अनपैड उल्ट्रोन डवलप होंगे? अब बताओ, ये दोनों अनपैड उल्ट्रोन आपस मिलकर एक क्या बना सकते हैं? सिगमा बोंड बना सकते हैं क्या? मुझ बनाया है क्या? बोलो बच्चो, अरे समझ ब अगर हमें इसको और बनाना हो, तो कैसे बना सकते हैं? देखो बटा, इस कंपाउंड को हम क्या बोलते हैं? इस कंपाउंड को बोलते हैं? ऐसी टोन, है ना? तो देखो बटा, सुनों, हमने इस तरह से लिया, ठीक हैं? क्या है? एक बाँ बटा बच्चो, यह मैंने कहा किये, यहाँ पर टी मॉल एसी टोन के लिए मैंने, और मैं इसको ट्रीट कर रहा हूं, कॉंसेंट्रिटेड एक्स्ट एसोफोर के साथ, तो बताओ बच्चो, कॉंसेंट्रिटेड एस्ट एसोफोर क्या करता है? कौन बदाएगा आपने से? कॉंसेंट्रिटेड एस्ट्रोसोफोर क्या करता है? डी हाइडरेटिंग एजेंट है, वोटर का मॉलिक्यूल बाँ निकाल देता है, देखो बटा, यह देखो, यहां से निकला, यहां से निकला, और यह यहां से निकला, निकल गए बच्चो, तो, टीन वोटर के मॉलिक्यूल निकल गए, निकलने के बाद, आप देखे बटा, आपको जो इस्ट्रेक्चन मिलेगी, तो बड़ो बटा, तो समझ मैं आ गया, मैं सिटलीन आपको समझ मैं आ गया, तो बटा मैसिपली इनको अपन किस-किस से बना सकते हैं मैसिपली इनको अपन बना सकते हैं किस को देखो क्या बोला मैंने मैसिपली can be prepared by propine and acitone मैसिपली इनको अपने propine और acitone से बना लिया यह बात समझ आगी बच्चो बोलो बटा यह बात सब को समझ आगी क्या आगी अब देखो बच्चो सुनो अब अगर आगे बात करें अबन क्या कि degree of halide and alcohol क्या लिखा बच्चो अगे? depends upon degree of carbon क्या लिखा बच्चो मैने? degree of halide and alcohol depends upon degree of carbon क्या मतलब हुआ इतना तो जान तक है इस ओ एच गुरुप को एल्कोहॉस गुरुप बॉलते हैं बच्चो ओएच गुरुप को कौन सा गुरुप बोलते हैं ओच क्या बच्चो यह ये कौन सा गृुक है? तो बोलते हैं, आलको खॉलिक घृूप ठीक है, बटा, अब देखो बटा इस एलकोलिक घृूप की डिगरी वन डिगरी है इसकी तू डिगरी है और इसकी वन डिगरी है है ना बच्चो, बोलो कैसे? देखो, ये ओँईच इस carbon से connected तो इसकी degree वन वी ये OH इस carbon से connected ये carbon आगे किते carbon से connected है 2 से connected है और ये X से connected है बोलो बच्चो समझ मैं आगे का carbon की degree carbon के attachment पर depend करेगी ये बात समझ मैं आगे का बच्चो इस compound को क्या नाम देते हैं बता आपको इस compound को बोलता है glycerol glycerol बोलता है बच्चो इसको अब बताओ अगर मैं ये बोलूँ आपको बताओ ये alcohol कौन से degree का alcohol है बोलो बच्चो ये है alcohol 3 degree है ना ये OH किस carbon से connected है और ये carbon आगे 3 carbon से connected है तो मैं बोल सकता हूँ ये 3 degree alcohol है है बच्चो अब देखो अगर माल लो किस तरह की picture हो अब बताओ ये alcohol बताओ ये बच्चो देखो ये इस से connect है और ये आगे एक से connect है तो ये 1 degree alcohol है है? तमझ़ ना गया? अब देख बटा सुनो जैसे सपोज अगर मैं आप से कूछू बताओ ये chloride ये जो chloride लिखा है ये कौन से डिगरी का है? देखो बताओ ये chlorine है ये chlorine इस carbon से टेच है और ये carbon आगे तो carbon से टेच है तो बोलो क्या हो गयागी? ये 2 degree chloride है आगे कैसे मैं बताओ बोलो बटा आगया ठीक है? जैसे देखो अगर मैं आपसे ये बोच्छू अब बताओ ये कौन से डिगरी हलाइड है? ये 1 degree है बच्चो ये 1 degree chloride ये हलाइड बोल सकते हैं? बोल सकते हैं बच्चो आगे है समझ में? असान सी बात है अब देखो बटा सुनो नेक्स जो सबसे इंपोर्टेंट बात है डिगरी ओफ एमीन डिगरी ओफ एमीन डिगरी ओफ एमीन डिपेंड अपोन डिगरी ओफ कार्बन ये बड़ी काम की बाहर जो कि डिगरी ओफ एमीन डिपेंड अपोन डिगरी ओफ कार्बन है ना? अमीन की जो डिगरी है वो कार्बन की डिगरी पे डिपेंड नहीं करती ये समझे बच्चो आप लंग से ये अमोन या बच्चो इसमें से एक एच हटाया तो ये मिल गया मुझे एन एच टू इसमें से एक एच पर अटाया हमें मिल गया एन एक इसमें से एक पर अटाया हमें मिल गया ये ठीक है तो एन एच टू को बोलेंगे बच्चो 1 degree amine NH को बोलेंगे 2 degree amine और X को बोलेंगे T degree amine अब देखो पर टाइ सुनो या carbon की degree से कोई लेना देना नहीं है ना देखो जैसे suppose आप से कोई ये पुछे बताओ बताओ ये कौन से degree amine है ये कौन से degree की amine है ये 1 degree है धना इसको कोई इस बैसे स्वर्मत कर देना 3 degree amine नहीं है बच्चो ये 1 degree amine है अमद भागा ठीक है इसी तरह देखो बच्चो ये बताओ ये कौन से degree amine है ये 2 degree amine है इसी तरह से ये बताओ बोलो बच्चो ये 3 degree amine है ये समझ वागया सबको ये बोलो बच्चो समझ वागया तो degree समझ वागी अब देखो बटाशनो एक बता है ना degree of amine भी है आपके काम आएगी बार बार degree of amine देखो एक मैने ये लिखा एक मैने ये लिखा और एक मैने ये लिखा हूँ बच्चो ये ग्रुप amide है इस ग्रुप को amide ग्रुप बोलते है बच्चो क्या बोलते है amide बताओ ये कौन सा डिग्री वाल amide है ये कौन सा डिग्री amide है देखो NH2 दिख रहा है आपको सीधा सीधा त्यान दीजी तो ये 1 degree है बच्चो ये 1 degree amide है ये बोलो बताओ ये 2 degree amide है और ये 3 degree amide है ये सब को समझ भाया है बच्चो बोलो ये सब को क् Ear है तो degree आपकी काम कहांपर काम आ रही है degree देखो alcohol में काम आ रही है बच्चो हेलाइड में काम आती है एमीन्स में काम आती है और एमाइड में काम आती है है ना ये सारे आपके सलीबस में बच्चो अभी 12 दिक एंदर ठीक है फिर देखो बच्चो सुनो next मैं लेता हूँ बंजाईलिक कारबन ठीक है बच्चो बंजाईलिक कारबन तो क्या होता है कोन बताएगा बंजाईलिक कारबन बदाओ बच्चो देखो बटा आप ऐसा बोलो कि SP3 hybridized carbon which is directly attest to benzening यह जाना लगा आपको यह बोलना पड़ेगा SP3 SP3 carbon which is directly attest with benzene यह बासन आगी बच्चो तो जैसे देखो अगर मैं यह बोलो बच्चो हाँ बता हूँ यह वाला carbon SP3 है बच्चो बोलो बटा यह वाला carbon SP3 है तो इसको अपन बोलेंगे vanzylic carbon अच्छा vanzylic carbon से जो पूरजय ने जुड़ावा है, उसको क्या बोल देगी, अउसको बोल देगे, बैंजैलिक हाइडरोजन बोल देगी क्या बच्छो बोलो, बैंजैलिक कार्बन बैंजैलिक घ्रोजन यह बात सब को समझ मागी बोलो, तो अब देखो बटा, सुनो, अगर मैं आप से पुछूँ कि बताओ, इस compound में कितने बेंजायलिक carbon है और कितने बेंजायलिक hydrogen है, बताओ, इसमें तो ये एक है और ये टीन है, लेखो बत्चो, ये बेंजायलिक carbon है, है बत्चो, वो तो एक है, लेकिन बेंजायलिक hydrogen zero है बत्चो, है बत्चो, बोलो ये बात से को समझ माईगी, ठीक है, चली, तो बेंजायलिक के लिए रहे, अब देखो बटा समय, बात करते हैं, अलाइल, अलाइलिक carbon, अब देखो बता समय, SP3 carbon, which is directly attached with with SP2 carbon, excluding benzee ring, ठीक है बत्चो, क्या कहना है, अलाइलिक carbon, किसको बोला, ऐसा SP3 carbon, जो किसी SP2 carbon से अटे चो, लेकिन वो बेंजन द्रिंग नहीं होने चाहिए, ये बात समझ पार हो मेरे, ये बात समझ पार हो, क्या, बोलो बटा, आप देखो, कैसे ध्यान दीजी, ये, ये दिख रहा है, देखो बटा, यहाँ से ध्यान दीजी, ये समझ में आ गए, तो, देखो बटा, ये इसमें अगर मैं बोलू, इसमें ये अलाइलिक carbon, एक है, और अलाइलिक hydrogen, हाइड्रोजन, कितने हैं बच्चो, ये बासन रागी, बोलो, अब देख बटा, इसमें कितने अलाइलिक carbon हैं, बटाओ, दो हैं, और अलाइलिक hydrogen, हाइड्रोजन, एलाइलिक hydrogen, पांच है, देखो, देखो बटा, ये जो है, वो मैं कह सकता हूँ, तू डिग्री एलाइलिक carbon हैं, हैं बच्चो, और ये वन डिग्री एलाइलिक carbon है, ये समझ माया गया, तू डिग्री एलाइलिक carbon, and वन डिग्री एलाइलिक carbon, समझ माया, तू डिग्री क्यों बोला, देखो बच्चो, ये दो कार्बन से टेच है, है ना बच्चो, बोलो, ये बात समझ मायागी, बोलो बटा, तू अलाइलिक किसको बोलेंगे, उपर डेफिनेशन पड़ाओ, SP3 carbon, which is directly attached with SP2 carbon, तू देखो बटा, ये SP3 है, और ये SP2 है, ये से डारेक्ट अटेच है ना, है कि नहीं है, है, अब बताओ बच्चो, अगर मैं आपसे ये पुच्चो, इस compound में कितने अलाइलिक carbon और अलाइलिक hydrogen है, बताओ बच्चो, कितने अलाइलिक carbon और अलाइलिक hydrogen है, जल्दी बताओ, देखो बच्चो, ज्यान दो, ये रहा, SP2, इससे डारेक्ट में पीए है, ये है, है बच्चो, इस पे एक hydrogen या है, और इस पे दो hydrogen या है, है बच्चो, ये वाला 3 degree अलाइलिक हो गया है, और ये वाला 2 degree अलाइलिक हो गया है, हो गया है, तो बताओ, टोटल अलाइलिक carbon दो है, है बच्चो, इस compound इक एंदर, अलाइलिक carbon दो, और अलाइलिक hydrogen, कितने, पीए है, ये समझ माया है क्या बच्चो, बोलो, आरे समझ माया, हाँ बताओ बच्चो, अगर मैं आप से पूछ हूँ, कि जैसे मेरे पास ये बताओ, बताओ बच्चो, इसमें अलाइलिक, सब्या अलाइलिक क्या, बैंजाईलिक hydrogen बताओ, इसमें, नंबर ऑफ बैंजाईलिक hydrogen, बताओ बच्चो, नंबर ऑफ बैंजाईलिक hydrogen, कितने हैं, पाइफ हैं बच्चो, देखो कैसे, सबसे पहले, एक carbon, दूसरा और तीसरा, बैंजीन रिंग से तो, ये डिर्क लिए टेच हैं बच्चो, देखो, इस पे दो होगे, इस पे भी दो होगे, इस पे बच्चो, ये एक ही होगा, एक ही होगा ना, कितीस ना बनने देखो, तीन बोन्ड तो, ओल्रेडी बना रखें, बना रखें, नी बना रखें, तो बताओ, आंसर, पाइक जाएगा, कोई 6 मत बोल देना, अरे कोई 6 मत बोल देना, ये सब को समझ मागया गा, बोलो बच्चो, य रही क्या, खीक है, अब देहें बच्चो, ये होगा हमारे पास, बन्जाईलिक, फिर होगा, एनायली, अब अपन चलते हैं बटाब, नेक्स पर, एनायली के बाद, नेक्स लेते हैं विनाईलिक सार्व बदो बच्चो विनाईलिक किसको बोलते हैं? कौन बदाएगा? विनाईलिक किसको बोलते हैं? अरुशी सर्मा तीन कहाँ पर बटा, एक कर्वन बनाता है चार बनाता है न Іस कर्वन एक बोलन इदर बना लिए एक इदर बना लिए यह किदर बना लिया तो बच्चा बात यह क्यों है ना अरे कार्बन टोटल चार बोंड बनाते हैं आरूसी सर्मा तुम आई बात ठीक है देखो बच्चो क्या ओल SP2 hybridized double bonded carbon किसको बोलेंगे ओल SP2 hybridized double bonded carbon समझ पा रहे हैं मेरी बात देखो बटा जैसे अगर मैं एक ग्जांपल दो बताओ यह क्या है इसमें देखो यह carbon और यह carbon किक है जैसे देखो बच्चो अगर आपसे बोला जाए कि बेंजीन रिंग है तो बेंजीन रिंग में हर carbon double bonded है बेंजीन रिंग में हर carbon double bonded है इसमें देखो बच्चो आपके 6 बेंजीन रिंग है जैसे अगर मैं आपसे यह पूछों माल लीजिए मेरे पास यह कोई कंपाउंड है इस कंपाउंड में मुझे यह बताओ यह एलाईलिक वेंजाईलिक और विनाईलिक बताओ एलाईलिक, वेंजाईलिक और विनाईलिक कितने कार बनें बताओ बत्तु देखो बत्तो सबसे पहले आप विनाईलिक निकालो ना विनाईलिक सबसे सही रहेगा हर डबल बॉन्ड को पकड़नों देखो यह विनाईलिक, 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 किते हो गई, विनाईलिक हो गई, टेट हो गई, हो गई, अब देखो बटा, यह बेंजिनिक है, इससे डारेक्ट कनेक्ट कार्बन यह है, यह बेंजायलिक, यह बेंजायलिक, कितने हैं, द आफिके रीखो बच्चों यह थे और यह एनायलिक है वाद भी टो इंगा घृड़ो आफिश प्रण्वे अपलकि डशुजा तेरे को पुल समझमाया गा उन्हें आंसर तो बहुत गलत इया था बोलो बच्चो विनायलिक डिफ्रेंट समझ माया यह किसी को डाउट है इसमें बेटा एनायलिक आशी सिखावत किसको बताते हैं देख मैंने का बोला कि देख यह डबल बोर्ड है है डबल बोर्ड से डारेक्ट टेइज जो SP3 कारबन हो गा वही क्या होगा डबल बोर्ड कारबन से डारेक्ली अटेज SP3 कारबन यह अगा एलायलिक होगा लेकिन उसमें बेंजलिंग से अटेज नहीं होना चीए अब आपको रेकिन मैं इसको एलाई लिख नहीं, इसको बेंजा लिख बोलूँग, क्योंकि वो बेंजिन रिंग से कनेक्ट हैं, देखो मैंने उपर गी लिखा था, एलाई लिख पड़ो, एस्पी थ्री कार्बन, विच इज डिरेक्ली अटेज्ड विद एस्पी तु कार्बन, एक्स्क्लूदिंग बेंजिन रिंग, बेंजिन रिंग को छोड़ कर, क्या आसी से खावत, बात समझ मैं हैं आपको, ठीक हैं, अब देखो बटा सुनो, अब बात करते हैं, नेक्स, काईरल कार्बन की, ये तो आई थी क्या आप जानते हो, काईरल कार्बन, बताओ, क्या होता है, काईरल कार्बन, बताओ, देखो बट्चु, सुनो, क्या, SP3 C. ऑक्रबन, विज फelect क्योंद, इस आपट शार्ण आर्ण पर डिख Sony, SP3, क्योंद, विख सक्षर शार्ण आर्ण अर्ण गर्ट शार्ण ऑट्रण खर से, से, जात आइटम से अटेचंग, बच्चो अब देखो बटा सुनों यह लिखाव है PQRS है ना अब जैसे देखो बटा आब इस कंपाउंड का ज्यान जी जी दिख रहा है यह कंपाउंड कौन सा है कौन बदाएगा बच्चो यह कंपाउंड क्या है इस कंपाउंड का कौन नेम कौन बदाएगा ओखो सारान सिंग गलाइसीन अमीनो ऐसीड होता है इसमें कई पर भी NH2 गृप नहीं है बटा गलाइसीन अमीनो ऐसीड होता है वेरी गुड इंसा पावाद यह बच्चो यह लेक्टिक एसिड है यह क्या है लेक्टिक एसिड है ठीक है अब देखो बच्चो सुनो अगर मैं आपसे यह पूछ हूँ इसे देखो बच्चो मेरे पास T double bond यह है ठीच ओएच यह थीच ओएच दीच ओएच तीच ओएच तीच ओएच बच्चो यह जो कंपाॉंड है ना यह गुलकोज है ठीक है। गुल्कोज में कितने काइरेल कारबन दिख़े आपको, बताओ बैठो बताओ बैठो और ठीड दिख़ धार सुनू एक तो यह हो गया यह हो गया यह हो गया यह हो गया, चार हो गए, हो गए बच्चो, देखो, यह तो वैसे ही SP2 है, भूल जाओ, काम का नहीं है, यहाँ देखो, इस पे क्या है, दो H आगे, यह देखो बच्चो क्या हो गए, यह तो non chiral हो गया, CH2, दो तो hydrogen similar हो गी ना, अब देखो बटा सुनो, अब बाकी, आप किसी भी ग्रुप को ठाकर देख लो, चारो ग्रुप अलग अलग है, हैं बच्चो, चेक करो देखो, जैसे अगर मैं इसका बोलू, तो इस carbon को कैसे explain करेंगे, देखे, यह अलग, यह अलग, इधर यह पूरा अलग, और बाकी जो बच गया, वो पूरा अलग है, अब आप इस में से किसी भी carbon को चेक कर लो, किसी भी carbon को, सारे के सारे अलग है, अरे समझ माया है क्या बच्चो, बोलो, बात समझ माया है क्या, गुलकोज में चार ही chiral carbon है, ठीक है, चलो बच्चो, अब बताओ मेरे को, अगर मैं आप से यह पूछो, जहां से सुनना बटा, TNH, TX3, TX3H, बताओ, इस में, इस compound में, कितने काईरल carbon है, कौन बताएगा, इस compound में कितने काईरल carbon है, इस compound में, कितने हैं, वो चेक करते हैं, अपर, सबसे पहले, अपन इस carbon को लेते हैं, तो इस carbon के लिए ज्यान दीजिए, इस carbon के लिए, यहां दो गुरुप तलग है, अब देखो बच्चो, यह और यह similar है, अगले दोनों गुरुप इसके लिए similar है, इसे decide नहीं वा, तो फिर आगे चलो, यह भी क्या है, यह भी similar है न, है की नहीं है, अरे समझ महीं बात, बोलो, यह जो गुरुप दिख रहा है, वैसा का वैसा, यह गुरुप दिख रहा है कि नहीं दिख रहा, दिख रहा है ना मच्चो, समझ महीं बात, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि यह वाला कार्बन तो काईरल नहीं है, यह तो नोन काईरल है, अभी तक मैंने एक काईरल कार्बन की बात की, अब देखो, नहीं सेक्चर को वापीस बना लेता मतलब, अभी ने जे इस, त्पर देखो, मैंने लिया, और यह लिया ह, एक कि इसलिए आप की यह थे, अब आप बढ़ह, देखो नूर्जर recाए और यह तो इसको लेता है, है बच्छो, यह तो Nebenore अब देखो, यह थे तो LSt dá की लेकिन अगला देखो यह ग्रूप यह है और यह ग्रूप अलग है बुक्त को डिफ्रेंट्ट आ गया क्या अरे डिफ्रेंट्स आ गया क्या समझ माईबात देखो इसके लिए पहला ग्रूप तो सिमिलर है तो अगले पे चलो अगला देखो डिफरेंट है ना बोलो बच्चो डिफरेंट है क्या तो अब बताओ अगर इस कार्बन के लिए डिफरेंट है तो वो इधर भी डिफरेंट होगी तो कितने कार्यल कार्बन हो इसमें बताओ बच्चो कुछ बच्चों ने इसमें आंसर जीरो बोला था जीरो नहीं है बच्चों कितने हैं अरे समझवाया क्या नहीं समझवाया हो ना एक काम करो ले ऐसे दिखा पता है यह मेरे पास यह है यह है यह प्लेन से बाइसे करते हैं अब बताओ बच्चों अगर मैं बोलूं कि यह वाला गुरुप और यह वाला प्लेुख पाता हूं है यह स सिमिलर है के नहीं तो बताओ जिस कार्बन पर क्लोरी जुडीवी है क्या वो कायरल है व क्लोरी जुडीव है ने अब आप इसको करके देखो अब देखो, मैं काम करता हूँ, मैंने ऐसे लिया बटाओ, अब बताओ, अब ये वाला गुरुप और ये वाला गुरुप, क्या सिमिलर है? क्या ये दोनों गुरुप सिमिलर है क्या? नहीं है देखो बच्चो, अब समझ में आ गया? अरे समझ में आ गया का बोलो भाई, आ गया? ठीक है, अब बताओ, अगर माल लिए, मैं ये कहता, ये CL है, ये H है, इधर ये H, और मैंने लगा दिया C2H5, और इधर मैंने लगा दिया TH3, अब बताओ, इसमें कितने कारिलकार बन है? चेक करो, फटा फट बताओ, अब देखो बताओ, इसमें, समझ मागे, आ गया? पक्का, अब इसमें मेरे हिसाब से तीन है, ये ना बच्चो, सास्वत समझ मागे बाद बेटा तेरे को? बोलो बई, देखो, अगर आप इसको डिवाइड करते हो, तो डिवाइड करते हो, तो दोनो तरफ गुरूप सिमिलर है क्या? क्या दोनो तरफ गुरूप सिमिलर है क्या? नहीं है, इसका मतलब ये काईरल है, है ना? अब अगर आप इसको डिवाइड करते हो, सब्सक्राइल व्सक्राइब का डॉनों तरफ गृप सीमिलर आ रहे है नहीं आ रहे है और यह भी ऐ है बच्छो कितने हो गए इसे इसमें कारिल कारबन एन ओगे ओगे बच्छो टिक एद ए और चले चलो कि आए ने इस बात करते हैं दुग एडिक डालता हूह है Acidic Hydrogen अब मैंने हैं डाले बच्चो Acidic Hydrogen यह क्या है इसको समझते है बच्चो देखो यह बच्चो It is of Two Types कितने टाइब के हो सकती है दो टाइब के हो सकती है कौन कौन सी सबसे पहले Alpha H Alpha H जानते हैं क्या होता बच्चो Alpha H कौन बचाएगा देखो बचाओ जहां से सुनना Alpha H क्या है देखो बचाओ अगर कोई भी Carbon जो SP3 है और वो SS Group से टेच हो जैसे माल लो यहां पे यह LDID है यहां पे यह किटोन है यहां पे यह NO है यह NO2 है ठीक है ना समझ माया मैंने क्या लिख दिया यह अगर SP3 Carbon जहना ऐसे गुरूप से टेच हो जैसे LDID है किटोन है नाइट्रोस है और नाइट्रो है एक एक ग्जाम्पल से समना इकोसिस करता हूँ आपके देखो बट्टास के माया देखो यह गुरूप दिख रहा है इससे डारेक्ट अटेच यह Carbon SP3 है है बच्चो इस Carbon को मैं Alpha Carbon बोलता हूँ और यह जो Hydrogen है ना वो क्या है वो Alpha Hydrogen है और वो एससे डिक है कैसे हैं बच्चो एससे डिक समझा सकते हो आप कैसे एससे डिक समझा सकते हो क्या देखो बच्चो क्यों है जहां से सुनना अगर मालो बोलो बच्चो अगर एसीड होगा वो किससे रियक करेगा बोलो बच्चो अगर वो acid होगा base सकरेगा तो base ने OH- आएं लिया यह OH- आएं इस H को निकाल दे निकाल दे बच्चो निकालने के बाद देखो बटा क्या बच्चा यह बच्च गया क्या अगर H हटा दू तो यह बच्च गया क्या बोलो अब बच्चो नेगेटिव क्या है नेगेटिव बोलो क्या है नेगेटिव औल्टरनेट विद डबल बॉन बोलो बच्चो नेगेटिव चार्ज जो है वो अल्टरनेट है क्या है बच्चो देखो नेगेटिव के बाद सिंगल बॉंड फिर डेबल बॉंड तो बताओ जब अल्टरनेट है इसमें रेजोनेंस होगा बच्छो अगर रेजोनेंस होगा तो बताओ इसकी stability बढ़ेगी क्या resonance होगा तो stability बढ़ेगी बोलो बच्चो यह resonance भाइस नहीं है ना तो stability बढ़ी तो बताओ बच्चो इसका मतलब यह H देगा अग नहीं देगा अरे H हटाने के बाद जो structure बनी समझ माया है क्या वो stable है तो देगा ना बटा आरे देगा क्या बोलो आप बताओ क्या इस कारबन की हाइड्रोजन यह बच्चो यह आपकी हो सक्ती क्या असिडिक यह वालिक हो सक्ती क्या असिडिक हो सक्ती है यह नहीं हो सक्ती है यह देखो सुनो तारे क्रेटेश और ची यह अलफा यह अलफा यह नहीं हो सक्ती क्यों नहीं हो सक्ती बच्चो बताओ यह असिडिक नहीं है असिडिक नहीं है देखो बच्चो क्या रीजन है है ना बच्चो ध्यान दीजिए देखो क्या अगर मैं इस में से H ता दूं सपॉर्श हठा दिया तो नेगेटिव बच्चो क्या डबल बांड का ऑल्टरनेट है क्या नहीं है ना बच्चो देखो नेगेटिव और डबल बांड की बीच में कितने single bond आगे negative or double bond के बीच में कितने single bond आगे दो आगे alternate का मतलब कितने आने चीए alternate का मतलब एक आना चीए एक आना चीए ना तो मैं बोलूगा बच्चो देखो negative is not alternate with double bond है ना सो resonance is not possible है ना बोलो बच्चो आरे समझ में आगा resonance थोड़ा बहुत तो बढ़ा होगा 11th के अंदर बाकी बढ़ाएंगे आपको इसी के अंदर आप बताव बच्चो आकर मैं आप से बुच्छू कि बताओ क्या ये हाइड्रोजन आपकी एसीडिक हो सकती है क्या ये हाइड्रोजन एसीडिक हो सकती है बच्चो देखो कैसे इसको अटाओ यहां से हटाते ही ये बना देख बुच्छा नेगेटिव टबल बॉंड के साथ क्या है अल्टरनेट है न है बच्चो तो क्या होगा वहाँ पर क्या होगा stable by resonance होगा बच्चो आगे है का समझ में अब बताओ क्या इस compound में ये हाइड्रोजन बताओ बच्चो ऐसीडिक हो सकती है हो सकती है क्या है बच्चो देखो यहां से देखो किस से हटाओ हटाने के बाद आपको देखो बताओ ये मिला ये सिफ्ट हो सकता है तो बच्चो अगेन क्या बोलेंगे नेगेटिव डबल बॉंड अल्टरनेट है न हमें अल्टरनेट का मतलब नेगेटिव डब इच में सिरफ एक सिंगल बोंड आना चाहिए ये समझ में आगे क्या बोलो बच्चो खीक है अब बताओ बच्चो देख सुना क्या ये कंपाउंड बेस से रिया करेगा क्या ये कंपाउंड बेस से रिया करेगा करेगा क्या बच्चो ये करेगा दी बच्चो क्यों नहीं करेगा क्योंकि अगर आपने एच अटाया तो वो क्या होगा वो रेजोनेस में जाएगा नहीं जाये गहादा निया बच्चो बोलो परटा ये सब को अम पैया क्यों अरे समझ मैया क्या बोलो बेखो अपन क्या बोल लेंगे गह जा हनद नो रियेक्शन क्यों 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 तमिश येॱ्टि नो इतना सब को समझ वाया बच्छो बोलो बटा